मैं हूँ आपके साथ शेलेंडुर्पांडे सूर्य हमारे जीवन पर इतना गहरा असर डालता है कि सूर्य के बिना जोतिश की जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती ऐसे में जब सूर्य अपनी राशी में बड़ा परिवर्थन करता है तो इस परिवर्तन का हम सब के जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है आज हम बात करेंगे कि सूर्य कन्या राशी में प्रवेश कर रहे हैं और सूर्य के कन्या राशी में प्रवेश का अगले एक महीने तक आपकी जिन्दगी पर कैसा प्रभाव पड़ेगा किसी भी मंगलवार से शुरुवात करें, मंगलवार को प्रातह, हनुमान जी को लाल फूल अर्पित करें, प्राथना करें कि प्रोपर्टी सेल हो जाए, लगातार 21 दिन तक ऐसा करें, आप संपत्ति बेच पाने में सफल होंगे सबसे पहले जानते हैं कि सूर्य के कन्या राशी में प्रवेश का पूरा मामला क्या है, देखिए सूर्य देव 16 सितंबर को कन्या राशी में प्रवेश कर रहे हैं, सूर्य की स्थिती कन्या राशी में बहुत मजबूत नहीं मानी जाती, सूर्य जब प्रवेश कर रहे हैं तो यहां पर हो जाएंगे बुद्ध के साथ राहु केतू और ब्रिहस्पती से सूर्य का वरगी संबंध यानि स्क्वेर कनेक्शन भी बनेगा सूर्य के साथ ग्रहों का ये संबंध राहु का, केतू का, ब्रिहस्पती का, बुद्ध का ये संबन्द बहुत अच्छा नहीं दिखाई दिरा है और जादातर लोगों को अगले एक महीने में इससे समस्या ही पैदा होगी इसका प्रभाव लगभग एक महीने तक बना रहेगा अलग अलग राशियों पर इस परिवर्तन का बड़ा और गहरा असर पड़ेगा किस राशी पर सूर्य के राशी परिवर्तन का कैसा प्रभाव पड़ेगा उस पर बात करेंगे जानेंगे कि मेश राशी पर सूर्य के राशी परिवर्तन का कैसा असर पड़ेगा अगले एक महीने तक मेश राशी वालों को अब अपने स्वास्त का ध्यान रखना होगा संतान पक्ष को लेकर थोड़ी चिंताएं दिखाई दे रही है साथी साथ आपका कोई कीमती सामान खो जाए किसी कीमती सामान का नुकसान हो जाए इस तरह के योग भी बन रहे है व्रिश राशी सूर्य के राशी परिवर्तन से आपके लिए धन लाब के योग बनेंगे संपत्ति की तमाम समस्याएं आपके हल होंगी और इस समय आप यात्राव पर भी जाएंगे मिठुन राशी सूर्य के राशी परिवर्तन से पारिवारिक तनाव बढ़ सकता है पारिवारिक तनाव से बचें आपका काम लगातार बढ़ता जाएगा ऐसा लग रहा है और धन की स्थिती कुल मिला जुलाकर आपके लिए अच्छी बनी रहेगी अब जानते हैं सूर्य के राशी परिवर्तन का करक राशी पर क्या असर पड़ेगा आपके करियर में लाभ और बदलाव के योग बनेंगे आपकी जो आर्थिक स्थिती है फाइनिंशल कंडिशन है वो अच्छी बनी रहेगी और इस समय हो सकता है कि कोई बड़ा निर्ड़े भी आप लें सिंग राशी सूर्य के राशी परिवर्तन से आखों की समस्या हो सकती है इससे बचाव करें करियर में कुछ सुधार होता दिख रहा है साती साथ संपत्ति या वाहन का लाभ भी दिखाई दे रहा है कन्या राशी सूर्य के राशी परिवर्तन से आपके करियर और स्थान परिवर्तन के योग बन सकते हैं आपके परिवार की जिम्मेदारियां भी इस समय बढ़ेंगी और आपके आकस्मिक धन के खर्चे भी थोड़ा सा आपको परिशान कर सकते हैं अब जानते हैं कि सूर्य के राशी परिवर्तन का तुला राशी पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तुला राशी वालों को अपने पारिवारिक जीवन का ध्यान रखना होगा. इस समय धन के खर्चे आपको परिशान कर सकते हैं और अगर इस एक महीने में यात्राइं करनी हैं तो यात्राओं में सावधानी रखिएगा. व्रिश्चिक राशी इस एक महीने में आपके करियर में उन्नती होगी, आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, संपत्त्ती और धन का लाब भी इस एक महीने में आपको होगा. धनु राशी, सूर्य के राशी परिवर्तन से अगले एक महीने में आपके करियर में महत्तपूर्ण बदलाव होगा, हो सकता है, कोई चेंज ऑफ प्लेस हो, इस थान परिवर्तन हो, और थोड़ा सा ध्यान इस एक महीने में रखना होगा, पारिवारिक जीवन में समस्याए आ सकती हैं, अब जानते हैं कि सूर्य के राशी परिवर्तन से अगले एक महीने तक मकर राशी वालों की स्थिती कैसी रहेगी, मकर राशी वालों की सेहत में सुधार होगा, विवाह संबंधी मामले बहतर होंगे, और इनको एक महीने में आफिस के कारियों में सावधानी ब अगले एक महीने तक चोट चपेट और दुरघटनाओं से आपको बचना है, वारी और क्रोध पर नियंतरण बनाए रखना है, धन के खर्चों पर भी अगर आप नियंतरण रखें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा. अब जानते हैं कि सूर्य के राशी परिवर्तन का मीन राशी पर क्या असर पड़ेगा? मीन राशी वालों को वैवाहिक जीवन का ध्यान रखना होगा, और जो मीन राशी की गर्भवती महिलाएं हैं, उन्हें भी सावधानी रखनी होगी. मीन राशी वाले अगले एक महीने तक अपने कारोबार में नुकसान से हानी से बचने का प्रियास करें.